Hello everyone, welcome to Home's Kitchen. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बड़े ही आसान और छोटी सी recipe. आज हम बनाने वाले हैं green chatni. ये वही chatni है जो हम रेस्टोरेंट में बड़े चाव से खाते हैं। आज हम इसको घर पर बनाएँगे। इसको बनाने में ना ही गैस जलाने का झंझट है और ना ही सब्जियों को कट करना है। आप दो से तीन मिनट में इसको बनाकर तैयार कर सकते हैं, वो भी बिल्कुल थोड़े से इंग्रेडिएंट्स के साथ। तो चलिए green chatni बनाना शुरू करते हैं। chatni बनाने के लिए यहाँ पर लिया है मैंने हरा धनिया, पुदीना, छः से सात हरी मिर्च और तेरह से चौदह मैंने लहसुन की कली ली है। दो tablespoon यहाँ पर मैंने दही लिया है और ये थोड़े से मैंने यहाँ पर रोस्ट किए हुए चने लिए हैं। चने की जगह पे आप कोई भी नमकीन इसमें डाल सकते हैं, उससे भी taste सेम आएगा। अब हम एक ग्राइंडर जार ले लेंगे और सारी सब्जियों को इसमें डाल देंगे। धनिए पुदीने की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। अगर आपने chatni ज़्यादा बनानी है तो आप ज़्यादा रख लीजिए, कम बनानी है तो आप इससे कम भी ले सकते हैं। रोस्ट किए हुए चने भी हम साथ में ही डालेंगे और जो दो tablespoon हमने दही लिया था वो भी हम इसी में डाल देंगे। अब दो tablespoon ही हम इसमें पानी डालेंगे। अगर आपने chatni ज़्यादा पतली रखनी है तो आप पानी ज़्यादा भी डाल सकते हैं। अब हम इसमें नमक डालेंगे। नमक आप अपने taste के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा रख सकते हैं। अब हम लिड लगाकर इसको ग्राइंड करेंगे। ये देखिए, हमने chatni को ग्राइंड कर लिया है। इसकी कंसिस्टेंसी कुछ इस तरीके की हो गई है। दो से तीन मिनट हमें इस chatni को बनाने में लगे हैं। हम इसको एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। आप इस chatni को स्टोर करके रख सकते हैं तीन से चार दिन तक फ्रिज में। इस chatni को आप दही बल्लों के साथ या किसी भी snacks के साथ आप इसको सर्व कर सकते हैं। ये बड़ी ही टेस्टी लगती है। आप भी इस तरीके से chatni ज़रूर बनाना और इन्जॉय करना। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर देना, जिससे मेरी हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। वीडियो को एंड तक देखने के लिए धन्यवाद।